CBSC का परिनाम आते ही बच्चों के चेहरे खिल गए सभी अपने दोस्तों से फोन पर बात करने में मगन पार्टी की तयारी में लग गए सभी ने शाम को पार्टी एंजोय किया अगले दिन सुबह मैंने पूंचा अब आगे क्या करने का विचार है एक बोली सर मुझे तो डॉक्टर बनना है दूसरी बोली मुझे इट क्रेक करना है ये सुन मैं फरुखबाद में अपनी पुरानी यादों में वापस चला गया मैंने 1995 से 2022 तक फरुखबाद में पढ़ाया मुझे खुशी है मेरे पढ़ाई लगभग सभी स्टुडेंट्स अपनी जिन्दगी में काफी अच्छा कर रहे है सभी देश या विदेश में सैट है बस यही मेरी जिन्दगी की कमाई है मैं अनुभव के आधार पर कह सकता हूँ जो 75% से 85% के लगभग तक नंबर लाए उन्होंने अपनी जिन्दगी में बहुत अच्छा किया कारण है ऐसे स्टुडेंट्स के पास पढ़ाई के अलावा एक्स्ट्रा एक्टिविटी का पितारा भी होता है यही करियर का एक बहुत आवश्य तत्व जो 5 से 10% तक होता है यह 95% से उपर वालों के पास बहुत कम होता भारत में नौकरी की हालत बहुत खराब है इसलिए मैंने अपने स्टुडेंट्स को हमेशा कंप्यूटर क्शेत्र में जाने को कहा है अगर चात्र सक्षम है तो उसे IIT 1EAT में चांस लेने में कोई बुराई नहीं है Bulldozer have forced me to leave Farooqabad.my heart and soul will always be with your .my dear students If any problem you can ask me on my whatsapp number 8127513096 Goodbye